कैसे हैं सब लोग वेलकम यूट्टी पॉइंट जेके दिस इस शोईब तो आज हमने क्या करना है आज हमने करना था आइलेंड अभी तक हमने जितना भी कर लिया है सारी प्ले लिस्ट का लिंक मैं दे दूंगा आपको इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में ठीक है वहां से जाके आप वो सारी प्ले लिस्ट में जितने भी वीडियो से देख सकते हैं इसके पीडिएफ की बात करेंगे तो टैलीग्राम चैनल पर मिल जाएगा आपको ठीक है टैलीग्राम की लिंक भी इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में वहां से जाएं हो सकते हो यहां पे होती है उसको बोलते है ठीज साइड जी को इसको बोलते है थीम इसको बोलते हैं ओटे एन्डिया आप up के और दोавать प meget वांड़िया तो झालते हैं सिर्ट इसको बिर्ट्रेम को ढ़ते हैं फॉर None इंडिया त्री तू फाइफ या शीक्स राइट अंसर इस तू और वो कौन कौन से आपके दो ग्रूप से एक आगया अंडोमान और निकोबार आइलेंड्स ठीक है उसके बाद आगया आपका लक्षेदिप आइलेंड्स एक नेक्स्ट कोश्चन की बात करें अंडोमान निको आइलेंड लाइज बे और पेंगल स्टेटमन बताएं टू है या फौल्स है ठीक है देखो यह आपका पैनेसुलर इंडिया यहां पे है आपका बे ऑफ पैंगल ठीक है और यहां पर बढ़ता है अपका अंडोमान और निकोबार आइलेंड्स यहां पे है आपका यहां पर पूछा गया आपका लक्षेदीप का और कहा गया राबियंसी का स्टेटमेंट भी बिल्कुल ट्रू है यहां पर हमने देख लिया और यहां पर है आपका इंडियन ओशियन ठीक है फिफ्ट कोश्चन कहा रहा है अंडोमार एंडिकोबार कंसिस्ट अफ हो मैनी आई आइलेंड और आइलेंड ठीक है बताएं मुझे 570, 571, 572 या 573 तर राइट आंसर इस 572 आइलेंड मिलके का बनाते हैं आपका बड़ा आइलेंड जिसको आप बोलते हो अंडोमार एंडिकोबार आईलेंड बात करें यहां पर शिक्ष्ट कोश्ट की ठीक है अब आप बता 14 डिवी नॉर्थ 92 डीगरी इस्ट 94 डीकरी बाद उसके बाद 5 डीगरी नौट 15 डीगरी नॉर्थ और 91 डीजी इस्ट ऊपर डीडीड इस्ट अननल ऌनिट टीएस्ट । 27 डीडी इस्ट डीवन आगया अपका नौना दीज़ देखें यह आपका वरल्ल्ट य्याप यह प्लाइब को पड़ता है यहां पर आपका निकोबार को यह से होता है इसका जो राइट आशिए उसका वो क्या आपका 6 degree north to 14 degree north ठीक है 6 degree से लेके 14 degree तक उसके बाद 92 degree east से लेके 94 degree east तक जो 94 degree east की हम बात करते हैं यह आ जाता है आपका कौन सा longitudinal extent इसका यहाँ पर हम देखते हैं और यह जो हम देखते है 6 degree north to 14 degree north ठीक है यह आ जाता है आपका latitudinal extent ठीक है clear आपको उसके बाद बात करें यहां पर 7th question की, 7th question के कह रहे है आपका group of island is known as RQ पे लगो, ठीक है, RQ पे लगो, बिल्कुल true statement है, ठीक है, A1 इसका right answer है, बात करें 8 question की, ठीक है, अंडो मार और निको बार island is separated by, ठीक है, बताएं, अंडो मार और निको बार island आपका separate है, किस channel के साथ separate है, channel की मैंने particular यहां पर definition लिखी है, वो भी देखेंगे, और इसका difference करेंगे straight के साथ, ठीक है, straight के साथ, इसका हम difference करके देखेंगे, तोनों में क्या difference होता है, candidates को confusion भी राती है, दूर करेंगे, आज वो confusion, ओके, तो यहां पर बताएं, मुझे 8th question का क्या answer होगा, यहां प आपको बोला, अंडो मान एनिकोबार आइलेंड जो है, वो आपका separate कितने degree, चैनल से है, ठीक है, यह देखेंगा, यह है आपका, अंडो मान एनिकोबार आइलेंड, ठीक है, यह है आपका, पूरा का पूरा, यह जो आइलेंड से, यह कहलाते हैं, अंडो मान, ठीक है, ठीक भी आप include करते हैं लिटल अंडोमान को मैं यहां पर नहीं किया सौथ के बाद अपका लिटल भी आता नॉर्थ से स्टार्ट होता ठीक है उसके बाद यहां पर देखे कार निको बार से लेके ग्रेट निको बार तक यह आता है आपका इसको बोलते हो आप निको बार मेरी बास समझ रहे हैं मैंने पूछा आपको इससे ऊपर आपने क्या देखा अंडोमान देखा मैं पूछ रहा हूं अंडोमान आईलेंड और तो यहां पर देखे इसका राइट आंसर है 10 डिग्री चैनल सेपरेट करता है अंडोमान एनिकोबार आइलेंड को यहां पर भी आपको इसका अंसर मिल गया अब हम ऑप्षिंस में देखते हैं कि तो यहां पर आप आजाएए कि A option के आपका 6-degree channel B option के आपको पता देता हूं पर हम देखेंगे नीचे थी का अपका 10-degree channel हमने यह यह ते देख भी लिया तिक है यहां पर क्या है इस ब्लिव टाइग्लेंड को से आपके अंडोमान एनिकोबार आइलेंड नेदी क kalau की एलिवेटिड पॉर्षिन है कि इसका साब मेईरिन मॉनेंट मुझे बता हूं मैं सब में का मतलब होता है आपके अंदर सी इक मॉंटेन ठीक है अंदर सी मॉंटेन देखो आपके जब यह आपका है लैंड ठीक है इसके उपर है आपकी water body आप इसको यहाँ पर ocean भी कह सकते हैं ठीक है उसके बाद देखें आप क्या process किस तरह से आपकी sub marine mountain होते हैं ठीक है यह किस तरह से इनकी formation होती है अब tectonic plates टकराती हैं कहाँ पर land भे ठीक है land surface पर tectonic plates टकराएंगी इनके टकराने से mountains की formation होगी ठीक है इसी तरह जो आपको पानी के अंदर mountains देखने को मिलेंगे उन्हीं को कहते है sub marine mountains यहाँ पर यह कहा जा रहा है कि यह आपकी जो अंडोमार और निकोपार islands है यह अलिविट्र पोर्चन है इनी sub marine mountains का ठीक है यहाँ पर अगर यह पानी से पानी का जो surface होगा ठीक है oceanic surface होगा अगर उस surface से यह mountains पाहर आ जाते तो यह बना देंगे islands ठीक है इसी तरह जब यह mountains यहाँ पर भी आपका जब volcanic eruption हुआ ठीक है तो यहाँ पर यह जो mountains बने यहाँ पर यह पानी की surface से जो है बाहर नहीं आए तो यहाँ पर यह कुछ भी अपे आपको नहीं हुआ बट यहाँ जब इनकी continuity रही ठीक है इस तरह से यहाँ पर भी mountain रहे यहाँ पर भी mountain रहे बाद में यहाँ पर आके appear होगे ठीक है ना इसी mountain का यह elevated portion है सब्मारीन मॉंटेन का यह elevated portion है यही कोशन यहाँ पर कहा जा रहा है तो यह क्या यह believe किया जाता है कि जो अंडो मैन निकोबार आइ electronic place की क्या हो जाए एक collusion हो जाए एक दूसरे के साथ okay so we can say that the statement is absolutely true okay तो यहाँ पर बात करें 10th वंगी which of the following island of india has volcanic origin बताए मुझे क्या वह barren island है क्या वह कार निकोबार है लिटल निकोबार है आपका यह नौर्थ अंडोमान है इसका राइट अंसर है वह आपका barren island अभी म देखेंगे इसकी location भी बात करें यहाँ पर कोश्चन यहाँ पर क्या कहा रहा है सेडल पीक इस दा हाइस्ट पीक अफ अंडोमान निकोबार आइलेंड इस लोकेट इन बताए मुझे सेडल पीक जो हाइस्ट पीक अंडोमान निकोबार की वह कहां पर लोकेट है ग्रेट न उसके बात दिएंड़ न ओमान न उन और्वेंड रिजिए आपका उंडोमान अब यहां पर का मिया इहां पिर यहां को निकोबार पे रिजिन को किस तरह वह गला किस तरह से ऑंडोमान एक थिका उसके बाद आपका मेडल टोमान चाप यहां रखें लिटल अंडूमान थीक है यहां थिल्डपर अब बताई आए इंडवारं तूपर में तो होई बताऊंगा चलो बता यहीं पर देता हूँ देखो यह निको बार है सबसे पहले आगए आपका कार निको बार ठीक है सबसे सदन साइड आगी निको बार की कार निको बार मिडल में क्या आगए आपका लीटल निको बार ठीक है उसके बार लास्ट पर आगया आपका Great निकोबार ठीक है इस सीक्वेंस को भी आपने याद रखना है अब बताएं मुझे यहाँ पर निकोबार में तो नहीं है ठीक है अंडोमान का यह रिजिन का आपको वहाँ पर क्या मिलेगा सेडल पीक बात करें यहाँ पर FixTSotch की डंकन पैसेज बताएं मुझे डंकन यहाँ करते है लिटल नंदोमान को अभी हमने क्या देखा हमने देखा नौर्थ नंडोमान उसके बाद आगया अपक वीचल आगया जब लीटल इंडोमान ठीक है little undermine की बात की जा रही है यह separate करता है किसको South यहाँ पर के साथ separate करता है यहां पर यहाँ बोला का यहाँ बैसे आपका डंकन को घलत है मुझे बताओ सादू में आपको स्टेटमेंट बिगूल ट्रू है ठीक है अब देखो यहां पर नेक्स्ट कहा जा रहा है तो ग्रैंड चैनल इस बट्वीन ग्रेट नीको बार आइलेंड एंड सुमत्रा एंड सुमत्रा आइलेंड अफ इंडोनेशिया यहां पर मैंने नीचे इमेज भी र यहांपे सेपरेट मुझे न बताएं क्या चीज इन कौन सा चैनल को यहां पर सेपरेट कर रहा है बताऊ मुझे आप बड़न चैनल इससों को संवत्रा लिंड कोrakो रेएंड को को थीकए जो डिवीजन उसका भी पूद पूछा जा सकता है है उसका खुद ऐसे भी लिखा जा सकता है कि निको बार और सुमत्र आइलेंड को कौन सा चैनल जो है डिवाइड गरता है तो बताएं मुझे इसका आपका ग्रैंड चैनल ठीक है इसको अपने याद रखने है इसको आपने याद रखने है इसले डाल दिया चीजे भूले आपको विजुलाइजेशन का फिस सुमत्र आइलेंड भी देखा यहां पे है आपका फॉर्टिंट वन लेक्षदिप आइलेंड इसस्मालेस्ट स्मालेस्ट है ठीक है स्मालेस्ट यूटी ऑफ इंडिया बात करें इस्टाइड लेक्षदिप आइलेंड गूर्प इसमेड़ डिपोसिट अब यहां कोरल डिपोसिट की बात करें तो कोरल यह आपका एक और्गैनिजम होता है ठीक है यह रहता है सिंब्यूर्टिक रिलेशन्शिप में ठीक है क्या होता है जो आपका लक्षदिप आइलेंड है यह कोई सब्मेरिन मॉन्टेन का अलिवेटिड पोर्शन नहीं है ठीक है जैसे अजय विडेशन्शिप में ठीक है यह क्या करता है इसका जो सक्यल्टन होता है ठीक इसको लेफ्ट कर देता है काफी कुछ टाइम के बाद एपना ज़ेकल बनED में बन जाता है यहीं वह ज you ए delic पॉलते हैं लक्षदी पाइलेंड तो यहां पर क्या पुछा जा रहा है किसका का बनाने बिल्कुल ट्रू है ठीक है गलत स्टेट्मेट यह नहीं है उसके बाद यहां पर है नलग्षदी पाइलेंड इज डाष ओरीजिन को इस तरह से भी आ सकता है वहह सकता है किसकी लक्षधीप की तो तब भी है से question का meaning same ही रहता administrative headquarter पूछा थब फूच्छा का मनिख सेम वैं तो पताए मुझे कावैरती कादमत कालपनी या does it in किलका फिर का इसका जो राइट Answer है वह आपका कावई रती ठीक है वह है administrative capital कापिटम अफ लक्षधी एक आपने अन्सर ही घंट लेते हैं अभी में आपको देख लेते हैं यहाँ पे इमेज पहले यह आपका लक्षदीप आईलैंड ठीक है यह क्लेक्टिवली є आपका लक्षिदीप आईलेंड कहाँ पे हाँ और eviden c में ठीक है यहाँ पे देखें कैरला के कोचीन से कितना यह कौन कौन सा आईलेंड कितना दूर पढ़ता है διαख जोम मीनी कॉय यह 398 किलूमेटर रहा qasasia के तुम कार्ले दों गैड से छाला से ठीक है उसके बाद यहां पर देखिए अभी मैंने आपको बतया रहे सबते है यह मेनिकोई मैं काई है मीनिकव सबसे हे जर्षभ सकते है ठीक है वीचे दफार लाजजेस्ट हमने देख लिए ठीक है उसके बाद चैनल यहां पर देखें चैनल क्या ओता है चैनल इस वाइड वाटर वेड एड पासिज ब्ट्वी तू नेबरिंग लैंड मांस यह आपका लैंड मांस वन यह यह लैंड मांस आपका टू है ठीक है यहां पर ये जो wide waterway है जो इसके इंदो land mask के बीच में है या इंदो land mask का neighbor में है इसका neighbor में ये water है इसके neighbor में ये water है अब दोनों के बीच में पड़ रहा है ये पानी ये waterway ठीक है इसको बोलेंगे channel मेरी बात समझ रहे हो इसको क्या बोलेंगे channel अब देखें straight क्या होता है अब यहाँ पर question था वैसे है statement true है या गलत है यह statement ब्लीकुल true है straight का पूछा क्या है straight क्या होती है narrow waterway ठीक है वहाँ पर हमने देखा यह दो landmass के बीच में क्या है एक waterway है ठीक है अब यह narrow की बात की जा रही है अब narrow है जो connect करते है दो larger water bodies को यह आपकी water body एक है ठीक है यह आपकी water body 2 है यह है इसका narrow waterway जो connect कर रही है दो larger किसको water bodies को तो इसको हम बोलेंगे यह है आपकी straight मेरी बात समझ रहे हो यह थोड़ी definitions clear रखना जब बात channels की की जाए न तब landmass याद कर लेना ठीक है जब बात straight की क कि जाए ना तो water bodies याद कर लेना कौनसी वाली larger वाली connect करेगा किसके through straight के through मेरी बात समझ रहे हो statement बिल्कुल true है a twenty-one twenty-one यहाँ बी क्या कह रहा है आपका देखे एडीग्री सब्सकाय आइअ anyway बेश에 सब्सक्राइब करता है मुझे पताएं आमिलीग्रीश क Dust के साथ सब्सक्राइब मैंने शाहर इसके नीचे इमेज डाली है क्योंकि आपको अच्छे से याद रहे यहाँ भी आप देख लिए ठीक है यह है आपका मीनी काई और यह है आपका माल दीव आंसर इस माल दीव यह देखें आपका 8 डिग्री चैनल ठीक है यह मीनी काई को सेपरेट करता है माल दीव से ठीक है ना मेरी बात समझ रहे हो आप ठीक है अब आ जाते हैं हम हमारे कोस्चन पर तो इसका जो आंसर है वो क्या है माल दीव ओके यहाँ पर है हमारा कोस्चन विच्ट फॉलिंग्री चैनल ठीक है किसकी अंडोमार निकोपार आइलेंड की पुछी जा दिया बताए मुझे कावारेटी कादमत कालपलानी पोर्ट पोर्ट ब्लियर ठीक है बताए मुझे इसका जो राइट आंसर है कावारेटी हम नहीं क्या देखा था किसकी अड्मिनिस्ट्रेटिव हेड़कॉर्टर था किसका वो था आपका लक्षिदीप आइलेंड का ठीक है न तो यहाँ पे पोर्ट ब्लियर है इसका जो राइट आंसर किसका अगर अंडोमार निकोपार आइलेंड की बात हो रही होगी ठीक है फिर 23 कोजिशन का कहा रहा है इस वीचा ता फॉल्विंग इस ओख आइलेंड की याद कर लेना ठीक है 24 कोजिशन की बात करें बेरन आइलेंड के लिया हमने क्या पड़ा था अउल्ली एक्टिव वॉल्कैनो ओफ इंडिया ठीक है अब बताएं इसकी location एक्टीव और के नुए तो पता हो ना जी कहां भी है ठीक है located in which part of endomond बताएं मुझे तो endomond के किस part में है ठीक है सबसे पहले क्या आता है आपका north endomond उसके बाद क्या आता है आपका middle endomond उसके बाद क्या आता मैंने south last पर ने लिखना south को second last पर लिखना south endomond फिर आगया आपका little endomond तो यह endomond के किस region में है बताएं मुझे कहां पर है यह आपका barren island तो बतादो मैं आपको middle endomond में है आपका barren island जो कि है आपका only active volcano of India ठीक है न 25 कोश्चन कहा रहा इंड्रा point जिसको जो कहते है southernmost point of India ठीक है अगर islands को include किया जाए ठीक है अगर exclude किया जाए तो कन्या गुमारी से southernmost point of India यहां पे इंड्रा point को बोलते southernmost point of India जिसको पहले क्या बोलते थे Pygmalion point और Parsons point ठीक है यह भी याद रख ले ना आपकी knowledge के लिए मैंने यहां पे addition की है question इस तरह से भी आते है exam में ठीक है statement लंबी करने के लिए questions देखके हम छोड़ देते basically question easy होता है ठीक है निको बार में होगया आपका inद्रा point ठीक है अब यह कहां पे होगया बताए हम आपका क्या इंद्रा पॉइंट्र ठीक है अब यहां पर हमारे कोश्चिंस कम्प्लीट होते इस इमेज में आपको अंडोमान निकोबार इलेंड बता रहा था ठीक है किस तरह से इसकी डिवीजन है वो आप यहां पर देख सकते हैं यह है आपका पूरा क्या अंडोमान जिसमें नॉर्थ अंडोमान मेडल अंडोमान साउथ अंडोमान उसके बता क्या लिटल अंडोमान डंकन पैसेज यहां पर देखिए लिटल अंडोमान के बीच में है और आपका किसमें है सौथ अंडोमान के बीच में है ठीक है न उसके यहां पे मैं आपको बता रहे था लक्षिदीप आई लएंड मीनि को सबसे लाज़ेस्ट वन केरला कोस्ट से कितना कितना डिस्टेंज किया हुआ है ठीक है यहां पर मैं आपको बता है ग्रैंड चैनल का किस तरह से मुत्रा समुत्रा ड्रीयलेंड अफ इंडोनेशिया और Great Nicobar को क्या separate करता है आपका Grand Channel ठीक है ना उसके बाद यहाँ पर मैं आपको बता रहा रहा है Minikoy and Maldives ठीक है यह Minikoy है ठीक है यह Collectively यहाँ पर है आपका Lakshadeep यह Minikoy है आपका separate करता है किसे Maldives से तो यहाँ पर मैं आपको यह बता रहा था कौन कितने degree channel separate करता है that is 8 degree channel ठीक है इसी के साथ हमारा PDF complete हुआ ठीक है तो आज किस वीडियो में इतना ही कैसी लगी वीडियो प्लीज लाइक करके बताएं थैंक्यू गाइस भाई अब मैं आपको अपने next part में मिलूँगा जो हमारा remaining रहता है अब लेकर आओं ठीक है थैंक्यू गाइस भाई